हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल? मैं Raj Sir स्वागत करता हूं पूरे स्टेट के number one educational channel UP board high school पर। आशा आप जिंदा जानदार जबरदस्त होंगे, पढ़ाई में एकदम से बेस्ट होंगे। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको ले आया हूं बहुत बेहतरीन टॉपिक। बेटा ये बात जान लेना, एग्जाम में इस टॉपिक से खास जो हमारा जो चैप्टर है ऊतक, उसका ये जो टॉपिक है ना padap utak, बेटा ये बात जान लेना, ये कंपटीशन तक में भी आता है और मैं बताऊंगा कौन सा टॉपिक आपको वहां भी मिलेगा। बहुत इंटरेस्टिंग मजेदार टॉपिक है बेटा, पूरी क्लास को शुरू से अंत तक देख के जाना और कहे दे रहा हूं बहुत मजा आएगी। ये काफी नॉलेजेबल क्लास है। आज आप पौधों के बारे में जान जाओगे कि अरे बाप रे ऐसा भी होता है क्या? हाँ राजा ऐसा भी होता है। और क्या क्या होता है ना वो तो क्लास में पता चलेगा। और लेकिन ये बात जान, आपकी किताब से कहीं ज्यादा चीजें मिलने वाली हैं जो आपके लिए बहुत ज्यादा ही नॉलेजेबल रहेगा, मजा आएगी क्लास में। और एक बात, वीडियो को लाइक कर देना, जितने दोस्त यार है ना उनको सेशन को शेयर कर देना, वो ना लाइक भी देख लें कि भाई तुम तो पढ़ रहे हो, दूसरे का भी भला कर देना। ओके चलो अब स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं हम लोग padap utak की। तो padap utak के कितने भागों में बटा है पहले ये देख लेते हैं, इसके बाद हम लोग padap utak देखेंगे। पहले मैं पूरा स्ट्रक्चर दिखा दे रहा हूँ, एक डायग्राम के थ्रू, एक वे बता रहा हूँ जिसके थ्रू आप फ्लो चार्ट के हिसाब से आप देख लो कि एक्चुअल में आज हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे। देखो बेटा, सबसे पहला जो स्टार्ट होगा हमारा, पहले ये padap utak होता क्या है, डन। पहले हम padap utak जानेंगे, क्योंकि हमारा जो चैप्टर है ना आज का, वो चैप्टर ऊतक है, उसमें हमारा जंतु ऊतक और padap utak है। तो padap utak में हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं ये देखो। तो padap utak जो पढ़ेंगे तो उसमें पहले हम लोग पढ़ेंगे विभज्योति ऊतक। क्या पढ़ेंगे बेटा? विभज्योति ऊतक। और विभज्योति ऊतक के बेटा तीन प्रकार होते हैं, शीर्षस्थ, पार्श्वस्थ और अंतर्वेशी। इन तीनों विभज्योति ऊतक को पढ़ने के बाद हम लोग पढ़ेंगे स्थायी ऊतक। क्या पढ़ेंगे बेटा? स्थायी ऊतक। तो padap utak दो प्रकार के बेटा, विभज्योति ऊतक और हमारा स्थायी ऊतक। और विभज्योति ऊतक में हमारे तीन, शीर्षस्थ, पार्श्वस्थ और अंतर्वेशी। तो बच्चा हमारा बेटा स्थायी ऊतक। अब स्थायी ऊतक बेटा ना यह दो प्रकार में बटा हुआ है, एक होता हमारा सरल ऊतक, दूसरा होता हमारा जटिल ऊतक। तो फिर हम लोग क्या करेंगे, हम लोग पहले सरल ऊतक के बारे में पढ़ेंगे और फिर जटिल ऊतक के बारे में, यानी मृदु ऊतक, स्थूल कोण ऊतक, दृढ़ ऊतक और फिर फ्लोएम और जाइलम। ये सारे की सारे चीजें एक एक टॉपिक एक एक पॉइंट पढ़ाई जाएगी और काफी मजा आएगा। और एक बात, आज आप बताए ना पेड़ पौधों के बारे में इतनी ज्यादा जानकारी हासिल कर लोगे कि ओ my God ऐसा भी होता है। हाँ होता है। तो पहले बेटा padap utak क्या बेटा, पौधों में पाए जाने वाले हमारे ऊतक क्या कहलाते हैं बेटा? padap utak कहलाते हैं। सिंपल में ऊतक कैसे बनते हैं बेटा? कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं। मैंने ऑलरेडी ऊतक में जब पढ़ाया था तो वहां पर आपको इस बात का क्लियर करा दिया था। अब हम लोग पढ़ेंगे बेटा padap utak के दो प्रकार में से पहला आता है विभज्योति ऊतक। तो विभज्योति ऊतक के बारे में हम लोग पढ़ने वाले, फिर इसके बाद हम लोग आगे की चीजें देखेंगे।
तो क्या होता है बेटा विभज्योति ऊतक, इसके बारे में देखो बेटा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है, इस बात का ध्यान देना, इसको हल्के में लेके मत चलना, अभी से मैं कह दे रहा हूं बेटा। तो बेटा विभज्योति ऊतक होता क्या है, तो कह रहा है विभज्योतक ऊतक पौधों में पाया जाता है, और नहीं तो का फिर क्या आदमी में पाया जाएगा? अरे हाँ यार, पौधों में पाया जाता है। तो पौधों में पाया जाने वाला एक प्रकार का ऊतक है जो लगातार विभाजित होने की क्षमता रखता है। ये इंटरेस्टिंग यहां पर आई क्या कि विभज्योति ऊतक पहले तो पौधों में पाया जाता है और साथ में बार बार उसमें विभाजन की क्षमता होती है। विभाजन का क्षमता मतलब कि अपनों को, अपने आप को विभाजित करके, तोड़ करके नई चीजों को विकसित करते रहना। तो क्या कह रहा है, लगातार विभाजित होने की क्षमता रहती है। और, और क्या करता बेटा, यह पौधों की विकास और वृद्धि के लिए, किसके लिए बेटा, विकास और वृद्धि के लिए। बेटा किसी का नाम नहीं है, वो डेवलपमेंट की बात कर रहा है, तुम कहते हो विकास वृद्धि नहीं बेटा, ये उनके क्या है, लंबाई उम्बाई बढ़ना, उनका विकास होना, इसकी बात कर रहा है। तो कह रहा है यह पौधों के विकास और वृद्धि के लिए महत्वपूर्ण होता है, बहुत ज्यादा ही इंपॉर्टेंट है। अगर विभज्योति ऊतक पौधों में न होता तो बहुत ज्यादा इंपैक्टफुल हो जाता। पौधे में क्या नई कलियां न निकलते, नए तने न निकलते, पौधे की लंबाई न बढ़ती, पौधे की मोटाई न बढ़ती। यानी पौधे की मोटाई बढ़ाना, लंबाई बढ़ाना, जड़ को आगे की ओर लंबा ले जाना, ये सारा का सारा काम हमारा ये विभज्योति ऊतक करता है अकेला। हाँ हाँ आ गया। तो बात करते हैं विभज्योति ऊतक के प्रकार कितने होते हैं बेटा, ये तीन प्रकार का होता है। विभज्योति कितने प्रकार का बेटा, तीन प्रकार का। तो पहला कौन सा बेटा, पहला कौन सा बेटा, शीर्ष विभज्योतक। क्या बेटा, एक बात सारे बच्चे कमेंट भी करो, जैसे मैंने बोला विभज्योति ऊतक कितने प्रकार का, तो बोल दो बेटा तीन प्रकार का। अगर नहीं आ रहा है, अगर नाम भी आ रहा है तो नाम तुरंत जाकर के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दो कि हाँ सर शीर्षस्थ, पार्श्व और अंतर्वेशी। बेटा इससे कह रहा हूं कि अगर तुम लोग ये हैबिट डालोगे, जैसे मैं कुछ कहूं, अगर तुम्हें पता है तुम पहले ही बता दो। जैसे क्या है कि लाइक मैंने बात किया कि विभज्योतक के तीन प्रकार, ठीक, तो वीडियो तुरंत पॉज करो, पॉज करने के बाद बिना देखे तीनों के तीनों नाम लिख दो। अब जैसे मान लो कि हम लोग इतना तुम्हें पता चल गया कि अच्छा शीर्ष होता है, पार्श्व होता है और अंतर्वेशी। अब तुम्हें पता है कि एग्जैक्टली शीर्ष विभज्योतक करता क्या है, तो इसके बारे में वहां पे जाके पूरी डिफिनेशन लिख दो। इससे क्या होगा ना, तुम्हारा जो ज्ञान है ना वो और बढ़ेगा। लाइक सपोज कि तुम एक तरह से क्या कर रहे हो कि जो तुम्हें याद है ना उसको लिख रहे हो, और लिखने से चीजें क्या होती है बेटा, याद होती हैं। तो इस हैबिट को अपने अंदर लाओ, ये मत सोचो अच्छा यहाँ पे यार ऐप क्या कौन लिखे, बेटा टाइम लगेगा। अरे यार पढ़ाई में अब टाइम नहीं दोगे तो किसी और को दोगे बेटा, किसी और को दिया ना तो जिंदगी बर्बाद हो जाएगी। केवल पढ़ाई को टाइम दो, बस वही काम आएगा। तो बेटा हमारे तीन, शीर्ष, पार्श्व और अंतर्वेशी, बात क्लियर रखना, ठीक है।
आ गया। अब आता बेटा हमारा शीर्ष विभज्योतक होता क्या है? क्या शीर्ष विभज्योति ऊतक होता क्या? पहला शीर्ष आ गया, तो कह रहा है यह ऊतक पौधों के शीर्ष भाग और जड़ों के कोशिकाओं में पाया जाता है। कहां पर बेटा? जो पौधे का जो शीर्ष भाग होता है वहां पर, और पौधों की जो जड़ें होती हैं उनके भैया शीर्ष भाग में, यानी दोनों ऊपर और नीचे। तो बेटा पौधा जो तना होता है वो ऊपर की ओर ग्रो करता है, जबकि जो जड़ होती है वो नीचे की ओर ग्रो करती है। तो भैया लंबा हो उसको होना है कि नहीं होना? तो बेटा वही कर रहा है कि जैसे जो रूट होती है, जो जड़ होता है, और यहाँ पर जो हमारा सबसे ऊपर तना होता है या जो फुनगी बोलते हैं ना, एकदम फुनगी हिंदी में बोले तो, तो उन जगहों पर बेटा हमारा ये शीर्ष विभज्योति पाया जाता है। नाम से पता चल जा रहा है शीर्ष, शीर्ष का मतलब होता है सबसे ऊंचा, सबसे टॉप पर। तो बेटा ये कहाँ पाया जाता है? पौधों के शीर्ष भाग में और जड़ों की कोशिकाओं में भी पाया जाता है। अच्छा आगे देखो, कह रहा है यह ऊतक पौधों की प्राथमिक वृद्धि के लिए उत्तरदायी होता है, यानी पौधों की जो प्राथमिक वृद्धि होनी है उसके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। क्योंकि बेटा एक बात जान लो, अगर ये शीर्ष वाला विभज्योतक ना पाया जाता तो क्या पौधे की लंबाई बढ़ती? क्या पौधों की लंबाई बढ़ेगी? नहीं बढ़ेगी यार। देखो सिंपल से इसका जो मेन काम है ना शीर्ष वाले का, ये क्या करना, पौधों की लंबाई बढ़ाना। अब पौधे जब लंबा होगा तो नीचे से जड़ों के द्वारा मजबूती भी चाहिए, तो जड़ों को भी मजबूती प्रदान करने का काम हमारा यही शीर्ष विभज्योतक तक करता है, यानी ऊपर की लंबाई बढ़ाना और नीचे की भी लंबाई बढ़ाना, दोनों का काम हमारा ये शीर्ष विभज्योतक कहता है। अब जाओ एक पौधे को देखो और पौधे का जो सबसे टॉप पॉइंट है ना, वहां पे सोचो कौन सा ऊतक होगा बेटा, शीर्ष विभज्योति ऊतक होगा। अच्छा पेड़ को उखाड़ लेना नहीं है, पेड़ बर्बाद मत करना, बस देख लेना, समझ लेना कि जो जड़ होती है जड़ में भी शीर्ष विभज्योति ऊतक पाया जाता है। अच्छा बेटा कहीं पे ये शीर्षस्थ भी लिख कर आ सकता, तो परेशान ना होना, सेम चीज है, शीर्ष और शीर्षस्थ बात एक ही है, पौधों की लंबाई और जड़ों की लंबाई में बढ़ाने काम आता है। आ गया। इस ऊतक का निर्माण प्राथमिक विभज्योति ऊतक के द्वारा होता है, यानी जो हमारा पहले जो विभज्योति ऊतक का जो सबसे प्राथमिक रूप होता है उसके द्वारा ही विभज्योति शीर्ष वाले का निर्माण होता है। कहां पाया जाता है बेटा? अब आता बेटा पार्श्व विभज्योतक। ये पार्श्व का बेटा यह तने और जड़ की मोटाई के लिए उत्तरदायी होता है। जो तने होते हैं, तने मोटे होते हैं, तना मोटा हो रहा है, जड़ की भी मोटाई होती है। अब जड़ देखो अच्छे खासे मोटे मोटे होते हैं। अगर ये ना होता कौन सा पार्श्व वाला, क्या पेड़ में मोटाई आ पाती? और अगर पेड़ मोटा ना हो सकता तो बहुत लंबा पेड़ भी नहीं हो पाएगा। पेड़ बहुत ज्यादा लंबा कहाँ हो पाएगा भाई? देखो नीचे से पेड़ मोटा होता है तो ऊपर मजबूती आती है, अगर नीचे से पतला है, जैसे कोई आदमी जिम कर लिया है और खूब इसको बॉडी फुला लिया, अब पैर एकदम से लकवा मारा हुआ है, तो क्या वो अच्छा स्ट्रक्चर आएगा? नहीं आएगा, गिर दे जाएगा बार बार। तो बात वही है कि हमें क्या करना बेटा, ये जो पार्श्व विभज्योतक होता है ये क्या करता है, पौधों की मोटाई बढ़ाता है और जड़ों की मोटाई बढ़ाता है। आगे आओ, यह पौधों की द्वितीयक वृद्धि के लिए, भाई जाहिर सी बात है अगर पौधा बढ़ेगा तो उसकी मोटाई भी बढ़ना चाहिए, तो ये द्वितीयक वृद्धि होती है। पौधे का लंबाई बढ़ना ये प्राथमिक वृद्धि है और उसकी मोटाई बढ़ना ये द्वितीयक वृद्धि है। तो कह रहा है पौधे की मोटाई वृद्धि के लिए भैया ये द्वितीयक वृद्धि के लिए उत्तरदायी होता है। आ गया, यह कॉर्क कैम्बियम के द्वारा रूप में छाल के रूप में पाया जाता है। आपने देखा होगा ना कॉर्क, कॉर्क कोशिका के द्वारा कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने की थी। तो बेटा याद रखना यही यही कॉर्क कैम्बियम के रूप में पेड़ की जो छाल होती है ना, छाल क्या जिससे पेड़ होता है, नीम का पेड़ है, नीम के पेड़ के ऊपर देखो ना वो सबसे ऊपर एक परत जमती जाती है, सूखती जाती है, वही छाल होती है। और वो छाल में ही बेटा, उस छाल को ही बेटा कॉर्क कहा जाता है। अब आता है बेटा अंतर्वेशी। ये क्या करता है बेटा, यह पौधों की नोड यानी गांठ के पास पाई जाती है ना, जैसे पौधा होता है, जैसे गन्ना होता है ना, गन्ने में देखो हर जगह गांठ पाई जाती है तो उसे नोड कहते हैं। जैसे गन्ना होता है ना, गन्ने में या गांव में बोले तो कट्टी, वो बाजरा बोया जाता है, तो बाजरा बोने पे जो कट्टी वाले होते हैं ना उसमें भी बार बार कई जगह गांठ पाई जाती है। तो कह रहा है कि अंतर्वेशी जो होता है किसी पौधों की नोड यानी गांठ के पास नई शाखा या पत्तियों के निकलने के उत्तरदायी होता है। अगर नई शाखा निकल रही है, नई शाखा का जन्म हो रहा है या नई पत्ती निकल रही है, उसका सबसे ज्यादा जो जिम्मेदार है वो कोई नहीं और कोई कौन है बेटा, अंतर्वेशी है। नई पत्ती को निकलने की जगह प्रदान करता है, नई पत्ती को निकालने की कोशिश करता है, साथ में एक नए तने को भी निकालने का काम हमारा कौन करता है बेटा, अंतर्वेशी ऊतक कहता है। बात क्लियर, याद करते जाओ बेटा, यही सारी चीज इंपॉर्टेंट है। आ गया, फिर क्या कर रहा है, अंतर्वेशी विभज्योति ऊतक पर्व संधियों पर पाए जाते हैं। यह घास, कुल, चावल, मक्का, गन्ना इत्यादि के पौधों में पाया जाता है। कौन सा? अंतर्वेशी। या एक तरह सिंपल जानो, ये आपका जो विभज्योति ऊतक है ये पौधों की मोटाई बढ़ाने काम आता है। ये भैया हमारा कहाँ है, पर्व संधि, यही जहां से एक कुछ निकल रहा है, यहां पर एग्जैक्टली यहां पर, यहां पर पाया जाता है। ये घास है, चावल है, मक्का है, पेड़ है, इन सभी पौधों में पाया जाता है। इस बात का ध्यान देना। आ गया, अब आता बेटा हमारा स्थायी ऊतक, विभज्योति ऊतक, फिर इसके बाद बेटा हमारा, फिर इसके बाद हमारा स्थायी ऊतक, विभज्योति ऊतक, और फिर हमारा आता बेटा स्थायी ऊतक। दोनों के बारे में देखते हैं हम लोग। अब देखो कह रहा है स्थायी ऊतक होते क्या बेटा, कह रहा है स्थायी ऊतक वे ऊतक होते हैं जो पूर्ण विकसित होते हैं। क्या बेटा, स्थायी ऊतक वे ऊतक होते हैं जो ऑलरेडी अपने आप को पूर्ण विकसित कर चुके होते हैं। विकसित मतलब कि लाइक अब जैसे कोई फल है, फल फल कब बनता है? जब पत्ती में फूल आता है, फूल के बाद बनता है फल। तो जो फूल के बाद फल का बनना है, तो फल जब एकदम से मीठा होकर तैयार हो जाता है तो वो क्या है? पूर्ण विकसित है। क्या बेटा? वो पूर्ण विकसित है। या फिर सिंपल में जैसे बरगद का पेड़ है, पीपल का पेड़ है, वो ऑलरेडी एक क्या पूर्ण विकसित हो चुका है। अब ऐसा तो नहीं कि पीपल भैया से साठ साल का हो या फिर धीरे धीरे वो बढ़ता ही चला जाता, नहीं, एक सीमा बाद उसकी लंबाई बढ़ना बंद हो जाती है, यानी वो ऑलरेडी फुल डेवलप्ड हो चुका है। जैसे हम अब अब क्या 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 मैं बढ़ता चला जाऊंगा, मेरी लंबाई बढ़ती चलेगी, मैं तो छत फाड़ के निकल जाऊंगा फिर तो। तो मैं क्या, मेरी जो हाइट है, एक तरह से मैं बात करूं हाइट ही नहीं, मैं ऑलरेडी पूर्ण तरह से विकसित हो चुका हूं। यहाँ पे ऊतक की बात हो रही है। अब विकसित का मतलब ये थोड़ी मैं विकासशील और विकसित देश के बराबर आ गया भैया, हम टाटा अंबानी हमारे हाथ में ऐसे काम करते हैं, नहीं, ध्यान देना। तो कह रहा है जो स्थायी ऊतक होते हैं वे ऊतक हैं जो पूर्ण विकसित होते हैं, मतलब ये ऑलरेडी अपने आप को फुल डेवलप कर चुके हुए होते हैं और विभाजन की क्षमता खो चुके होते हैं। मतलब ये ऊतक अब विभाजित नहीं होंगे। जैसे हमारी क्या है, अमीबा। अमीबा क्या होता है बेटा? अमीबा क्या होता है बेटा? ये कोशिका विभाजन होता है तो नई कोशिकाओं का निर्माण होता है, फिर नई ऊतक का निर्माण होता है। लेकिन यहाँ पे कह रहा है कि ऑलरेडी ये स्थायी ऊतक पूर्ण विकसित हो चुके होते हैं, अब यहाँ पर नए बनने की आवश्यकता नहीं होती है। आगे आओ, ये ऊतक विशिष्ट कार्यों के करने के लिए विशेष रूप से अनुकूलित होते हैं, मतलब कि इनका कुछ स्पेशल काम होता है और उस स्पेशल काम के लिए अपने आप को एकदम से ढाल चुके होते हैं। मतलब उसी के लिए अपने आप को, हाँ मेरा ये काम है, अब ये मैं काम करूंगा, उसी के अनुसार अपने आप को एकदम से ढाल चुके होते हैं। हाँ यार मेरा काम यही है, अब मेरे को यही करना, मेरे को कोई और काम नहीं है। आगे करा, आगे देखो, करा किसी पौधे के स्थायी ऊतक वे ऊतक होते हैं जिनमें ऐसी कोशिकाएं होती हैं जो विभाजित नहीं होती हैं और इसलिए प्रजनन नहीं करती हैं। मतलब सिंपल में वे ऊतक जिसमें ऐसी कोशिकाएं पाई जा रही हैं जो अब विभाजन की क्षमता खो चुकी हैं, मतलब अब नई कोशिकाएं नहीं बनेंगी। अब जब नई कोशिका नहीं बनेगी तो नया ऊतक का निर्माण भी नहीं होगा, जब नई कोशिका नहीं बनेगी तो नया ऊतक भी नहीं बनेगा, बनी बात है। तो वही कह रहा है कि किसी पौधे का जो स्थायी ऊतक होता है वे ऊतक होते हैं जिनमें ऐसी कोशिकाएं होती हैं ना जो विभाजित नहीं होती हैं। और भाई देखो, देखो बेटा, जो कोशिकाओं का निर्माण होता है वो दो तरीके से होता है, एक होता है विभाजन के द्वारा, एक होता है देखो लैंगिक अलैंगिक। हम लोग इस चीज आप लोग आगे जानोगे। तो यहाँ पे क्या आता है, जो अलैंगिक होता है वहाँ पे विभाजन के द्वारा होता है, और जो लैंगिक होता है तो उसमें नर मादा का होना कंपलसरी है। तो यहाँ पे क्या बेटा विभाजन के द्वारा हुआ करता है, लेकिन ये ऑलरेडी बहुत ज्यादा ही पूर्ण विकसित कर चुके होते हैं और यहाँ पर प्रजनन की क्षमता खत्म हो चुकी होती है और कोशिकाएं विभाजित नहीं होती हैं। नेक्स्ट टॉपिक देखो बेटा, नेक्स्ट टॉपिक देखो, करा पौधों के स्थायी ऊतक वे ऊतक होते हैं। करा है पौधों के स्थायी ऊतक वे ऊतक होते हैं जिनमें कोई कोशिकाएं नहीं होती जो विभाजन में सक्षम हो। क्या कह रहा है कि भैया जो स्थायी ऊतक होते हैं, स्थायी ऊतक पौधे के वे ऊतक होते हैं जिनमें कोई एक सिंगल ऐसी कोशिका नहीं पाई जाएगी जो विभाजन की क्षमता रखे। मतलब कि जिसके अंदर जितनी भी भाई कौन से किसके अंदर, स्थायी ऊतक के अंदर जितनी भी कोशिकाएं होंगी सब में विभाजन की क्षमता खत्म हो चुकी होगी, वो अब प्रजनन करने में भी सक्षम नहीं है, मतलब नई कोशिकाओं का निर्माण यहाँ पर नहीं होगा। अब जब कोशिका नहीं, नहीं बनेगी तो भाई जाहिर सी बात है ऊतक का निर्माण भी नहीं होगा। तो ऑलरेडी क्या है ये, इस वजह से ये हमारे स्थायी ऊतक कहलाते हैं कि भैया अब हमारे में कोई बदलाव नहीं होगा। बात क्लियर रखना, एक एक चीज सीक्वेंस बाय सीक्वेंस में बता रहा हूं ताकि आपको कहीं दिक्कत ना आए। अगर तुमने स्टार्टिंग से देखा होगा सारी चीजें मैं सीक्वेंस में लेके चल रहा हूं, कहीं इधर हॉस पॉस नहीं है, बस एकदम से फुल फोकस बना के रखना। आगे आओ तो क्या कर रहा है, कोशिकाओं को संशोधित करना भी संभव है ताकि वे पौधों में विशिष्ट कार्य कर सकें। आगे आओ, स्थायी ऊतक सभी कोशिकाएं कोशिकाएं विकासशील या मेरिस्टेमेटिक ऊतक की कोशिकाओं में उत्पन्न होती हैं। अब देखो क्या कह रहा, पहली लाइन यहाँ पे कह रहा है कोशिकाओं को संशोधित करना भी संभव है। मतलब देखो अब तुमने नोटिस किया होगा कि जो नए जनरेशन के जो पौधे आ रहे हैं तो क्या हो रहा है कि एक पौधे में कुछ अन्य बदलाव कर दिए। अब देखो, अब पहले जो बीज पाए जाते थे चावल के, चावल के जो पहले बीज पाए जाते हैं, अब वो बीज नहीं रह गए हैं, अब कुछ नए बीज आ गए। आप मार्केट में देख रहे हो कि नए नए पौधे आ रहे हैं। आप फल के वेराइटीज देखो, पहले दो तीन चार प्रकार के आते थे, आज इतने प्रकार के फल के पौधे आते हैं, पता नहीं कि बड़ा बड़ा छोटा बड़ा ईसा कमली पलका, पता नहीं है, मेरे को नाम नहीं पता, लेकिन वेराइटीज पता है। मार्केट में जाके जब देखता हूँ इतना सारा रहता है, पापा कहेंगे ई चौसा है, ई ठेकेला पकेला पता नहीं क्या है, तो मुझे पता नहीं कि जो आखिर ऐसे आम के पौधे बने कैसे, ये आए कहां से। तो एक्चुअल में क्या हुआ है कि कोशिकाओं में हेर फेर किया गया। क्या किया गया? जो उनमें नई चीजों को जो बदलाव लाया गया है उनमें कोशिकाओं में बदलाव लाया गया। तो वही क्या किया गया कि संशोधित करना भी संभव है। मतलब इनकी कोशिकाओं में हम अगर बदलाव कर देंगे, इन जेनेटिक गुण में अगर हम बदलाव कर देंगे तो क्या होगा कि जो पौधे का जो कार्य है ना वो अलग हो जाएगा, जिससे पौधों में जो विशेष कार्य कर सके वो कुछ अन्य चीजों का भी निर्माण कर सके। इस बात का ध्यान देना। पहले नॉर्मल से आम होते थे, आज इतना बड़ा हापुस आम, हाँ हापुस भी होता है, बड़ा बड़ा आता है कि एक ही आदमी खा के पेट भर जाए। तो ये क्या हुआ, उनमें जेनेटिक बदलाव भी किए जा सकते हैं। बात ध्यान देना। आगे करें स्थायी ऊतक की सभी कोशिकाएं विकासशील या मेरिस्टेमेटिक ऊतक की कोशिकाओं से उत्पन्न होती है। अब भाई जाहिर सी बात है यार, कोई एक नई चीज का निर्माण होगा, मैं आज विकसित हूं तो कहीं ना कहीं मेरे अंदर जो विकसित के गुण आए हैं वो विकासशील से है। हमारा देश क्या है, विकासशील है, और एक समान एक समय ऐसा आएगा कि जो विकासशील देश है ये विकसित हो जाएगा। तो वही कह रहा है कि भैया जो हमारा स्थायी ऊतक बना है वो कोश विकासशील कोशिकाओं के द्वारा ही बना है, या मेरिस्टेमेटिक ऊतक, जिसको बेटा विकासशील या मेरिस्टेमेटिक दोनों सेम है, परेशान न होना। आगे आओ, करा स्थायी ऊतक कोशिकाओं में भी पूर्ण पूर्ण विभेदन प्रक्रिया होती है। प्रत्येक कोशिकाएं बड़ी होती हैं और उसका एक अलग आकार और माप होता है। तो क्या करा है, यहाँ पर जितनी भी कोशिकाएं होती हैं वो सब अलग-अलग होती हैं। क्या होती हैं, कोशिकाएं बड़ी होती हैं और उसका एक अलग आकार और माप होता है। स्थायी ऊतक में पूर्ण विभेदन की प्रक्रिया होती है। मतलब अपने स्टार्टिंग टाइम में इसमें क्या है बेटा, विभाजित होने की क्षमता थी, पूर्ण विभेदन की थी, लेकिन अब क्या धीरे धीरे खत्म हो गई। तो बेटा ये हमारा क्या हो चुका है, स्थायी ऊतक हो चुके हैं। आगे आओ, स्थायी ऊतक कितने प्रकार के बेटा, ये दो प्रकार के होते हैं, एक सरल एक जटिल। कौन सा बेटा, सरल स्थायी ऊतक और जटिल स्थायी ऊतक, दो प्रकार के स्थायी ऊतक पाए जाते हैं। आगे अब आता बेटा पहला सरल स्थायी ऊतक। क्या आता बेटा, सरल स्थायी ऊतक। हाय भाई प्यास लगी हुई यार, थोड़ा सा हम पानी पी लेते हैं। अब तुम लोग तो बैठे बैठे जो भी चाहो सो कर सकते हो, मैं तो नहीं कर सकता ना। हम्म, मजा आ रही है नहीं आ रही है बेटा? मजा आएगी, परेशान हो, बहुत अच्छे मजा आएगी। आ गया तो पढ़ रहे बेटा हमारे सरल और जटिल, सरल स्थायी ऊतक, जटिल स्थायी ऊतक। अब सरल स्थायी ऊतक क्या होता है? तो कह रहा है सरल जो स्थायी ऊतक होते हैं वो ऊतक सीधे साधे होते हैं, वो पूरी तरह से एक प्रकार की कोशिकाओं से बने होते हैं। कितना देखो प्यार से डिफिनेशन लिखिए ना, प्यार से बता रहा है कि अगर आपको सरल स्थायी ऊतक जाना बेटा, सरल सीधा साधा इंसान, मतलब ये एकदम से एक प्रकार, देखो कुछ ऊतक होते हैं जो कई प्रकार की कोशिकाओं को मिला करके बनते हैं, ठीक है, लेकिन जिसमें कह रहा है जो सरल स्थायी ऊतक है बेटा, इसमें केवल केवल एक प्रकार के ही कोशिकाएं पाई जाती हैं, इनमें तमाम प्रकार की कोशिकाएं नहीं पाई जाएंगी। सिंगल एक प्रकार की ही कोशिकाएं मिलकर के ही सरल स्थायी ऊतक का निर्माण करते हैं। आगे ऊतक बनाने वाली हर कोशिका एक दूसरे के समान होती है, मतलब एक जैसी होती है, एक संरचना की होती है, साथ ही एक प्रकार के ही हिस्सा साझा करती है। मतलब कि ओवरऑल सरल स्थायी ऊतक में जितने भी ऊतक पाए जाएंगे, जो भी हमारे कोशिकाएं होंगी सब एक जैसी होंगी, एक जैसी संरचना होगी, एक जैसा आकार होगा और एक जैसे ही इंफॉर्मेशन को साझा करेंगी। बात क्लियर? बात क्लियर होना भी चाहिए। आगे करा सरल स्थायी ऊतक को एक बार फिर तीन प्रकारों में विभाजित किया जाता है। इसको भैया तीन प्रकार की श्रेणियों में बांटा गया है। किसे? सरल स्थायी ऊतक को अब फिर से तीन प्रकार में बांटा गया है। अब आता है बेटा हमारा सरल स्थायी ऊतक। अभी आप लोग देखो पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा, ये तीन है। क्या? पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा, ये हमारा इंग्लिश में नाम होता है। आपके बुक में इंग्लिश में भी नाम दे सकता है और हिंदी में। तो यहाँ पे लिखा हुआ है पैरेन्काइमा को कहते हैं मृदुतक, कॉलेनकाइमा को कहते हैं दृढ़ोत्तक और स्क्लेरेन्काइमा को कहते हैं कठोरोत्तक। ये तीनों ऊतक हमारे भैया सरल स्थायी ऊतक के प्रकार हैं। तो यहाँ पे पैरेन्काइमा जो लिखा है, यहाँ पे सरल स्थायी ऊतक होगा, उसके तीन प्रकार, पैरेन्काइमा और कोलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा। आ गया। अब आता बेटा पैरेन्काइमा होता क्या है। करा इस, इस ऊतक में पतली कोशिका भित्ति वाले जीवित कोशिकाएं होती हैं जो इसे अन्य ऊतक से अलग करती है। करा जो पैरेन्काइमा होता है ये थोड़ा सा डिफरेंट होता है। इस ऊतक में बेटा पतली कोशिका भित्ति वाली, देखो बेटा जितने भी पादप में ऊतक पाए जाते हैं उसमें याद रखना कोशिकाएं, उसमें कोशिका भित्ति पाई जाती है। क्या पाई जाती है बेटा? कोशिका भित्ति पाई ही जाती है। बात क्लियर रखना। क्या बड़ी गर्मी लग रही है बच्चों, पता नहीं क्या लाइट जैसे कटी हुई है, कोई प्रॉब्लम है इस वजह से है। अब क्या ही बताएं क्या दिक्कत है, कुछ दिक्कत है समझ जाओ। ओके लिव इट। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। कह रहा है इस ऊतक में पतली कोशिका भित्ति, अब इतना तो तुम लोगों को पता ही होगा कि भैया हमारे जो पादप कोशिका होती है उसमें कोशिका भित्ति पाई जाती है। तो कह रहा पैरेन्काइमा ऊतक में क्या है, पतली कोशिका भित्ति वाली जीवित कोशिकाएं पाई जाती हैं जो इसे अन्य ऊतकों से अलग बनाती है। बेटा किसे? पैरेन्काइमा को। आगे आओ, कोशिकाओं का आकार कैसा होता है बेटा? अंडाकार और गोल हो सकता है।
कहाँ गया, ये देखो अंडाकार या फिर गोल हो सकता है। ये हमारे क्या बेटा पैरेन्काइमा है। आगे आओ, आगे आओ। उन, उनके पास एक बड़ा केंद्रीय रिक्तिका और एक घना कोशिकीय द्रव होता है। मतलब जो हमारा पैरेन्काइमा होता है, इस पैरेन्काइमा में बेटा क्या है, ये जो हमारे जो ऊतक हैं ये पहले गोल होते हैं, गोल हो सकते हैं या फिर अंडाकार हो सकते हैं। अब और एक बात, इनमें एक बड़ी रिक्तिका भी पाई जाती है, इस बात का भी ध्यान देना, बहुत कुछ डिफरेंट है। और सबसे बड़ी बात, ये जीवित कोशिका होती है, मतलब ये डिफरेंट है अन्य ऊतकों से, अन्य कोशिकाओं से ये डिफरेंट है क्योंकि ये जीवित भी है। आगे आओ, जिससे उन्हें पहचानना आसान हो जाता है क्योंकि इसमें एक घना कोशिका द्रव्य पाया जाता है, एक रिक्तिका पाई जाएगी और इसमें जो कोशिका द्रव्य होता है बहुत ही डेंस होता है, बहुत ही ज्यादा घना होता है। कैसा होता है? बहुत ज्यादा घना होता है। आ गया उदाहरण के लिए जैसे कॉर्टेक्स और पिथ पौधे के नरम भागों के लिए उत्तरदायी होता है। क्या बेटा, जो कॉर्टेक्स और पिथ होता है ये पौधों के नरम भागों के जगह पाया जाता है। उदाहरण के लिए इसे हम पैरेन्काइमा ऊतक होता है। कौन सा बेटा? पैरेन्काइमा ऊतक होता है बेटा। अब बात करते हैं कॉलेनकाइमा। कह रहा है ये कोशिकाएं जीवित होती हैं। कैसी होती है बेटा? ये कोशिकाएं जीवित होती हैं। आ गया, और इनका आकार लंबा होता है मियां, आपने इमेज देखी हुई। ये कहाँ पाए जाते हैं बेटा? ये आंत में पाए जाते हैं। इसके परिणाम स्वरूप कोशिका भित्ति के कोने, अब बेटा ये बात जान दो, यहाँ पे अंत लिखा है, यहाँ, यहाँ पे पेट वाला आंत नहीं है। इसके परिणाम स्वरूप कोशिका भित्ति के कोने मोटे हो जाते हैं। बेटा ये आंत नहीं बेटा, पेट वाली आंत समझ लो, ये अंत होता है, मतलब आखिरी में पाई जाती है। इसके परिणाम स्वरूप कोशिका भित्ति के कोने मोटे हो जाते हैं। मतलब जो कोशिका भित्ति होती है उसके ये जब लास्ट में पाया जाता है, इसके जैसे जो कोशिका भित्ति होती है वो मोटी हो जाती है। इस समय बहुत कम अंतर कोशिकीय स्थान पाया जाता है, मतलब भी इनके कोशिकाओं के बीच में जो कोशिकीय स्पेस होता है वो बहुत ज्यादा ही कम पाया जाता है। इस बात का ध्यान देना, मतलब जो उनकी कोशिकाओं के बीच में जो स्पेस होता है वो बहुत कम होता है। आ गया, कह रहा कोलन काइमा ऊतक कई स्थानों पर पाया जा सकता है, जैसे पत्ती के डंठल में, एपिडर्मिस के नीचे इत्यादि। बेटा ये जो एपिडर्मिस है ना, इसके बारे में पढ़ेंगे बेटा। एपिडर्मिस हमारा जो मरुस्थलीय पौधे होते हैं ना, ये आपके एग्जाम में पूछा है कि एपिडर्मिस क्या होता है, आप में नहीं, बहुत सारे एग्जाम में भी पूछता है। अभी मैं बता रहा हूँ, अभी बहुत सी चीजें आएंगी जो आपके एग्जाम में हमेशा पूछेगा, हाँ आगे जीवन भर के लिए काम आएगा। अब आता है बेटा हमारा कोलेनकाइमा।
हाँ स्क्लेरेन्काइमा है, कॉलेनकाइमा लिखा हुआ है, स्क्लेरेन्काइमा। ये क्या था बेटा? ये स्क्लेरेन्काइमा ऊतक बनाने वाली कोशिकाएं अब जीवित नहीं रहे, मतलब ये खत्म हो चुकी होती हैं। कोशिका भित्ति में लिग्निन की संचय के कारण कोशिका भित्ति अधिक मोटी होती है। इस ऊतक को बनाने वाली कोशिकाएं विभिन्न आकार अगरे आकार आकार में पाई जाती है। मतलब इसकी जो कोशिकाएं होती हैं जो इस इस ऊतक को बनाती है, स्क्लेरेन्काइमा ऊतक को, इससे विभिन्न आकार वाली कोशिकाएं पाई जाती है। जैसे वहां पे लंबी वाली थी कोलेनकाइमा में, और पैरेन्काइमा क्या थी, गोल थी या अंडाकार थी। लेकिन यहाँ पे कह रहा है कोई भी आकार की हो सकती, कोई दिक्कत नहीं। वे आमतौर पर पत्ती की नसों और बीजों को कठोर आवरण में पाई जाती है। जो बीज होते हैं ना उसके ऊपर जो कठोर आवरण होता है वहां पर पाई जाती हैं। साथ में जो पत्ती पाई जाती है ना, पत्ती, और पत्ती में जो नस पाई जाती है ना ऐसे ऐसे होती है, वहां पर भी पाया जाता है ये हमारा क्या स्क्लेरेन्काइमा आ गया। और स्क्लेरेन्काइमा ऊतक को सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है कि पौधे के मुख्य संरचनात्मक तत्वों को कठोरता और यांत्रिक सहायता प्रदान करे, मतलब कि पौधों को मजबूती प्रदान करना, जो उनके मेन भाग हैं उसको थोड़ा सा कठोर बनाना। अब आता बेटा जटिल ऊतक, सरल ऊतक, अब जटिल स्थायी ऊतक है हमारा। करा जटिल ऊतक वे ऊतक होते हैं जो एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर के बने होते हैं, मतलब इसमें कई प्रकार की कोशिकाएं मिलकर बनाती हैं। ये कोशिकाएं विभिन्न आकार, संरचना और कार्य करने वाली होती हैं, लेकिन मिलकर के समन्वित इकाई के रूप में काम करती हैं। मतलब कि इनका आकार अलग होगा, इनका संरचना अलग होगा, लेकिन काम एक होगा। कई सारी कई प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बनेगा, लेकिन काम एक करेंगे। जैसे हमारा घर होता है, लोग सारे होते हैं, लेकिन अगर कोई काम होता तो सब मिलकर करते हैं। बात ये, अब ये मत करना कि सब खाना हमारे घर में तो मम्मी बनाती है, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है ना कि सब कोई सब्जी पापा भी काट देते हैं, तुम लोग बर्तन भी धुल देते हो गए, मतलब मिल के काम कीजिए। जैसे त्योहार का समय आता है तो सब कोई मिल के काम करता है। पूरे जो घर के बच्चे होते हैं पूरा घर की सफाई करेंगे, पापा लोग सामान मिलाएंगे, मम्मी बनाएंगे, तो क्या होता है सब कोई मिल के काम करता है। आ गया। फिर कह रहा है कि जटिल ऊतक के मुख्य प्रकार, जैसे हमारा जाइलम, दारू बोलते इसे, दारू खंबा नहीं, ये उसका नाम है। जाइलम को हिंदी में दारू कहते हैं और फ्लोएम को बेटा रस दारू कहते हैं। कहते हैं, सर ये तो कुछ डिफरेंट आ गया, अरे मजा आ गई सर मजा। अरे गधा मजा के चक्कर में पड़ा भाई, पढ़ ले आगे। अब आता है बेटा जाइलम। जाइलम होता क्या है, तो कर रहा है जल और खनिज लवणों का संवहन जड़ों से पौधों के अन्य भागों तक करता है। जाइलम क्या करता है, जल और खनिज लवण जो जमीन के नीचे पाए जाते हैं उसको जड़ों के माध्यम से, जड़ों के माध्यम से अवशोषित करके पौधों की पत्ती अन्य तथा अन्य भागों तक पहुंचाती है। कौन करता है बेटा, ये हमारा जाइलम ऊतक करता है। वाहिकाएं बेटा वेसल्स, इसमें जो वेसल्स पाई जाती है, जो जाइलम ऊतक होते हैं वो होते कैसे, लंबी और खोखला और मृत कोशिकाएं होती हैं। कैसी होती है बेटा, यहाँ पे जो कोशिका पाई जाती है लंबी होती हैं, खोखली होती हैं, साथ में मृत कोशिका होती हैं। सिरों पर छिद्र होते हैं, मतलब इसके जो सिरे होते हैं उनमें छिद्र होते हैं जो एक दूसरे से जुड़े करके लंबी नलिका बनाते हैं, बार बार जुड़ करके ऐसे ऐसे करके अब सिंपल इमेज देखोगे ज्यादा समझ आएगा। यहाँ पर देख लो, यहाँ पर क्या है, हर जगह देखो ना छिद्र है, हर जगह जानते छिद्र है। ये आगे जाके छिद्र, ये छिद्र नहीं है बेटा, ये छिद्र नहीं है, ये हमारा क्या बेटा, ये वाटर मिनरल्स है, लेकिन यहाँ पे हर जगह छिद्र पाए जाते हैं। आ गया, दीवारें लिग्न से मजबूत होती हैं, लेकिन हमारा एक प्रोटीन होता है। आ गया, मुख्य कार्य बेटा जल को तेजी से और कुशलतापूर्वक परिवहन करना, जल को ऊपर ले जाना। जाइलम की संरचना बेटा क्या है, हाँ वाह और क्या बताए इसमें वाहिनिकाएं बेटा, ये क्या करती है, लंबी पतली अमृत कोशिकाएं होती हैं, दोनों सिरे नुकीले होते हैं, दीवारों पर गड्ढे और पिट्स होते हैं। मुख्य कार्य बेटा जल का परिवहन और यांत्रिक संभव करना। जाइलम पैरेन्काइमा क्या करता है बेटा, जीवित कोशिकाएं पतली दीवारों वाली और आमतौर पर गोल होती है। कौन, जाइलम जो पैरेन्काइमा है, हमने पैरेन्काइमा कोई ऊतक देखे ना, ये गोल होती है, लेकिन कह रहा है जो जाइलम पैरेन्काइमा है ये जीवित कोशिकाएं पतली दीवार वाली और आमतौर पर गोल हुआ करती है। आ गया बहुभुजी मुख्य कार्य क्या बेटा, भोजन का संग्रहण और जाल के पौधों, जाल के और जल के पार्श्व संचालन में सहायता प्रदान करता है। यानी जो भैया जो हमारा जाइलम क्या करता है, मेन है वो जड़ों से और खनिज लवण को अवशोषित करके पत्ती तथा अन्य भागों तक पहुंचाना होता है। बेटे बात जान लेना, हम लोग यही पढ़ा करते हैं, आप लोग भी यही पढ़ोगे कि जो जाइलम होता है पत्तियों तक पानी ले जाता है। आप लोग यही रट लेते हो कि पत्ती तक गए पत्ती, बेटा नहीं, जाइलम ऊतक जड़ों द्वारा अवशोषित पानी को पत्ती के हर एक भाग तक ले जाती है। फूल है, पुष्प है, हमारा ये डाल है, हमारी पत्ती है, हमारे फल है, हर एक भाग तक ये जो भैया हमारा जाइलम ऊतक होता है ये जल को हर एक भाग तक ले जाता है। इस बात का ध्यान देना, केवल पत्ती तक जाइलम पानी नहीं ले जाता। आप लोग की किताब में भी लिखे रहेगा कि भैया पत्ती को भोजन बनाने के लिए जड़ों द्वारा पा, जो पानी है अवशोषित करके जाइलम के द्वारा पहुंचाता है, लेकिन पत्ती तक नहीं जाता है, पौधे के हर एक भाग तक जाता है। अगर पानी हर एक भाग तक न जाता तो सोच के देखो, क्या नारियल के अंदर पानी आता? क्या जो हमारा आम होता है क्या उसके पास आता? क्या जो हमारा खीरा होता, खीरा भी तो सब फल ही तो है एक प्रकार से, तो क्या उसके पास पानी पहुंचता जिसमें क्या नाइन्टी परसेंट वाटर पाया जाता है खीरा में? नाइन्टी परसेंट वाटर होता है खीरा में, सोचो तो कैसे पहुंच पाता वहां पर? बात यही आई कि भैया पूरा पानी हर एक भाग तक पहुंचता है। अब आता है बेटा फ्लोएम। फ्लोएम क्या करता है बेटा, यह जो है भोजन जो कि ग्लूकोज या शर्करा के रूप में होता है उसका परिवहन करता है पत्तियों के तथा अन्य भागों से, पत्तियों से पौधों के अन्य भाग। बड़े बात जान लो, जो जाइलम होता है वो पानी को नीचे से ऊपर की ओर गति करता है, यानी नीचे से ऊपर की ओर जाता है, जबकि जो फ्लोएम होता है वो ऊपर भी भेजता है और नीचे भी जड़ों के पास भी भोजन भेजता है। क्या जड़ों को भोजन की आवश्यकता नहीं है? क्या वो खाना नहीं खाएंगी? यानी फ्लोएम भोजन को ऊपर भी भेजेगा और नीचे भी भेजता है। आ गया। फ्लोएम एक जटिल ऊतक है जो निम्नलिखित प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बना है। चालनी कोशिकाएं, चालनी नलिकाएं, ये क्या बेटा, लंबी जीवित कोशिका केंद्र और अधिकांश कोशिकाएं अनुपस्थित पर चालनी में हमारी प्लेट्स होती हैं। मुख्य कार्य क्या बेटा, भोजन का परिवहन करना। तो बेटा ये आपको ज्यादा जानने की जरूरत नहीं, बट इतना जान लो कि जो इसमें जो कोशिकाएं पाई जाती हैं वो चालनी कोशिकाएं कहलाती हैं, जो भोजन का संवहन करती हैं या लाती ले जाती हैं। आप लोग यहाँ पर अब देख सकते हो, यहाँ पर हमारे क्या है बेटा, ये सब हमारे जाइलम और फ्लोएम ऊतक हैं। आ गया। विशेषता क्या बेटा, ये अधिकांश अधिकांश फ्लोएम कोशिकाएं जीवित होती हैं। फाइबर एक कोशिका होती है जिसको छोड़ करके सारी कोशिकाएं जीवित होती हैं। मुख्य कार्य क्या था बेटा, भोजन का परिवहन करना। द्विदशी परिवहन मतलब कि ये ऊपर भी ले जाता है और नीचे भी ले जाता है। परिवहन दाब प्रवाह सिद्धांत पर कार्य करता है कि जिधर कम होता है उधर की ओर ले जाता है भोजन। अब आता है बेटा एपिडर्मल ऊतक। बेटा एपिडर्मल जो है, एपिडर्मिस आएगा हमारा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एपिडर्मल एपिडर्मल ऊतक बेटा ये जो क्या करता है, एपिडर्मल कोशिकाएं गार्ड कोशिकाएं कहलाती हैं, सहायक कोशिकाएं कहलाती हैं। एपिडर्मल बाल यानी ट्राइकोमा सहित कई विभेदित कोशिकाओं के प्रकार शामिल होते हैं। मतलब इसमें जो एक तरह से समझ लो सिंपल में कि जो पौधे के ऊपर जो छोटे छोटे बाल होते हैं वहां पर हमारा ये एपिडर्मल ऊतक पाया जाता है। ये गार्ड कोशिकाएं होती हैं, मतलब कि पौधों की रक्षा करने का काम इन्हीं के जिम्मे होता है। किसके में बेटा, हमारा इस एपिडर्मल ऊतक में ये गार्ड कोशिकाएं होती हैं। एपिडर्मिस ऊतक प्रणाली कई कार्य करता है। क्या पानी की कमी को रोकता है, फिर गैसीय विनिमय में विनियमित करता है, चयापचय पदार्थों को स्रावित करता है, पानी और खनिज पोषक तत्वों को अवशोषित करता है। इतने सारे कामों को कौन करता है बेटा, हमारा एपिडर्मल। देखो ये जो एपिडर्मिस होता है, खास करके मरुस्थलीय पौधे होते हैं ना, उनके लिए बहुत ज्यादा योगदान करता है। यह क्या कर रहा है, यह ऊतक अधिचर्म कोशिकाओं से बना होता है तथा रंध्र और रंध्र छिद्रों को छोड़ करके पौधों के सभी खुले भाग में पाया जाता है। जितना भी क्या है, ये जो एपिडर्मिस होता है ये पौधों के सभी भागों को कवर करता है और ढकता है, इस बात का ध्यान देना, ठीक है। आगे आओ, एक कोशिकीय परत से बना होता है और पत्ती, तना, फूलों और जड़ों को ढकता है। कौन, हमारा एपिडर्मिस। मुख्य कार्य क्या बेटा, सुरक्षा प्रदान करना, बाहरी वातावरण से पौधों की रक्षा करता है, जल संरक्षण करता है, पौधों को वाष्पोत्सर्जन को नियंत्रित करता है कि गर्मी हो जाए तो पत्ती से सारा पानी उड़ जाएगा तो पत्ती सूख जाएगी, तो उससे बचाने का काम करता है। गैसीय विनिमय मतलब रंध्रों के माध्यम से गैसों का आदान प्रदान भी करने का काम कौन करता है, हमारा एपिडर्मिस करता है। आप लोग यहाँ पे एपिडर्मिस का पूरा इमेज देख सकते हो, सारा सारा काम यहीं पर हमारा करता है।
मरुस्थलीय पौधों में एपिडर्मिस करता क्या है बेटा? जल संरक्षण का काम करता है कि जिससे बहुत ज्यादा मात्रा में पानी बाहर ना जा सके। दूसरी, इसमें कम रंध्र होते हैं, रंध्रों की संख्या कम होती है और वे अक्सर गड्ढों में स्थित होते हैं और प्रकाश की जैसे से हमारा जो जल संरक्षण होता है पौधे के अंदर, देखो पौधे क्या करते हैं, वो भी उसके अंदर पानी जो पहुंचा है उसको बचाने की कोशिश करते हैं ताकि पौधा सूखे ना। चमकीली सतह अतिरिक्त सूर्य के प्रकाश को परावर्तित करने में सहायता प्रदान करती है, क्योंकि जिससे क्या हो कि ज्यादा से ज्यादा मात्रा में प्रकाश का परावर्तन हो जाएगा तो उसके अंदर जो पानी है बहुत ज्यादा देर तक रहेगा। तो बेटा यहीं तक वैसे आज मैंने इसमें जितना भी चीजें थी पादप ऊतक को लेकर के, मैं पादप ऊतक से हर एक चीजों को पढ़ा दिया है। आशा करते हैं आपको वीडियो समझ में आई होगी। जहां पर कोई डाउट हो तो बता देना, सर यहाँ पे थोड़ा डाउट है। तो बेटा हम मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, राधे राधे, जय हिंद।